Hello everyone, welcome to wifistudy which is a part of Unacademy group. दोस्तों आज की इस क्विज वीडियो में हम देखने वाले हैं जीके के टॉप 20 क्वेश्चन जो कि मोस्ट रिपीटेड है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा और इन 20 क्वेश्चंस में से आपके आंसर कितने सही हो पाते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, अपने सभी दोस्तों को अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कर दीजिए। और देखिए अनअकैडमी पर अगर आपको कोई भी सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करना है, किसी भी एग्जाम की कंप्लीट तैयारी करनी है, तो एसएससी से लेकर यूपीएससी तक के सभी सब्सक्रिप्शन के लिए आपको रेफरल कोड यूज करना है स्टडी टेन। इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा और सभी एजुकेटर के कोर्सेज भी मिल जाएंगे। ज्वाइनिंग प्रोसेस क्या है, आपको सबसे पहले अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है, उसमें अपना गोल सेलेक्ट करना है, जितने भी मंथ का सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करना है वो सेलेक्ट करना है, कोड डालना है और पेमेंट कर देना है, आपको सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा। टॉप एजुकेटर के कोर्सेज दोस्तों 11 अगस्त से स्टार्ट हो रहे हैं, तो आप फटाफट सब्सक्रिप्शन ज्वाइन कर लीजिएगा। याद रखिएगा कोड क्या लगाना है। और देखिए एक आपका ये ऑफर चल रहा है अभी अगस्त ऑफर, <clears throat> जिसमें आपको 1 ईयर के सब्सक्रिप्शन के साथ में 3 मंथ का फ्री मिल रहा है और 2 ईयर के साथ में 6 मंथ का फ्री मिल रहा है। और एक सी, सी ई टी प्रिपरेशन ऑफर है दोस्तों, जिसमें आपको 1 ईयर के साथ में 6 मंथ का और 2 ईयर के साथ में 12 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है। ठीक है, देखिए कॉम्बैट है जिसमें आप काफ़ी सारे, अ, जो है प्राइज़ जीत सकते हैं। इसमें आपको, अ, ज्वाइन कैसे करना है, नीचे लिंक है, लिंक पे जाके क्लिक करेंगे और स्टडी टेन कोड डाल देंगे तो आपका ये, अ, जो है कॉम्बैट ज्वाइन हो जाएगा। और ये आपको एवरी संडे 12 बजे होता है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। दोस्तों ये पहला क्वेश्चन है, चाय और कॉफ़ी के ज़्यादा सेवन से इनमें से किसकी कमी हो जाती है? आपको बताना है अगर हम ज़्यादा चाय या कॉफ़ी पीते हैं तो किस चीज़ की कमी हमारे बॉडी में हो सकती है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा कैल्शियम की। ठीक है, तो right answer is option B. चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, मधुमेह से पीड़ित व्यक्ति के बार-बार पानी रक्त में से किसे कम करने के लिए पीता है? ठीक है, तो जल्दी से बताइए दोस्तों, जो जिसको डायबिटीज़ होती है वो बार-बार पानी पीता है, वो बार-बार पानी क्यों पीता है दोस्तों? क्योंकि उसकी बॉडी में ग्लूकोज कम करने के लिए, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा ए राइट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांची में प्रसिद्ध कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण किया गया था, किसके द्वारा किया गया था, यह आपको बताना है। बिल्कुल, आ, ये किया गया था दोस्तों महेंद्र, आ, वर्मन द्वितीय के द्वारा, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। ये छह सौ पिचासी एडी से 705 एडी के बीच में किया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
इनमें से कौन से दो खाने योग्य प्रोटीन के अच्छे स्रोत हैं? बताइए भाई। देखिए प्रोटीन से भरपूर इसमें आपका सोयाबीन होता है, आप सभी को पता है, और मूंगफली, यानी कि ऑप्शन यहाँ पे सी वाला करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिक्किम से गुजरने वाला अक्षांश खालिस्तान से भी होकर गुजरता है। The latitude which through Sikkim also pass through, तो ये दोस्तों ऑल्सो कहाँ को गुजरता है? राजस्थान। ठीक है, तो राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है, चलिए जी नेक्स्ट। जब मैग्नीशियम जलाया जाता है तो क्या बनता है दोस्तों उसमें? बिल्कुल सही है, जब मैग्नीशियम जलाया जाता है तो बनता है दोस्तों क्या? राख। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी। चलिए, उबर कप और थॉमस कप किससे जुड़े हैं? उबर कप और थॉमस कप दोस्तों किससे जुड़े हैं? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा दैट इज ऑप्शन सी, यानी कि बैडमिंटन से जुड़े हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, किस राज्य के मंत्रिमंडल ने राज्य के सभी लोगों को मुफ्त कोविड नाइन्टीन वैक्सीन प्रदान करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है? तो ये प्रस्ताव देखिए अभी तो बहुत सारे राज्यों ने दे दिया, बट ये प्रस्ताव दिया था सबसे पहले बिहार ने, यानी कि यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा वह आपका डी होगा। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह एंटी ग्रीन हाउस प्रभाव दिखाता है? तो ये टाइटन दिखाता है दोस्तों, यानी कि यहाँ पे राइट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाने वाला है। गांधी सागर बांध भारत के किस राज्य में स्थित चंबल नदी के पार बनाया गया है? तो किस राज्य में बनाया गया है यह आपसे पूछा जा रहा है, और इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा गांधी सागर डैम, जो कि एक चंबल नदी पर बनाया गया, ये मध्य प्रदेश में दोस्तों। ठीक है, चलिए एक ये डिस्ट्रिक्ट पड़ता है दोस्तों, नीमच डिस्ट्रिक्ट पड़ता है, वहाँ पे बनाया गया है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है तो आप याद रखिएगा। दोस्तों आलू एक खाली स्थान है, पोटैटो इज अ, पोटैटो दोस्तों क्या है? पोटैटो एक तना है, स्टीम है, ठीक है, तो यह आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैंग्रोव ऐसे पौधे हैं जिनके पास, जिनके पास क्या है दोस्तों? रेस्पिरेटरी रूट्स हैं, ठीक है, श्वसन जड़ें हैं जिनके पास, उनको बोलते हैं मैंग्रोव फॉरेस्ट या मैंग्रोव प्लांट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लॉर्ड क्लाइव ने सिराजुद्दौला को किस युद्ध में हराया था? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही है, बैटल ऑफ प्लासी में, ठीक है, प्लासी का जो युद्ध हुआ था, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है भाई। हुआ कब था ये? 1757 में, तो ये भी आप याद रख सकते हैं। कौन सा भारतीय राज्य अग्रणी कपास उत्पादक है? सबसे ज़्यादा कॉटन प्रोड्यूस करने वाला राज्य कौन सा है? बिल्कुल मेरे प्यारे दोस्तों, यहाँ पे अगर मैं बात करूँ गुजरात के बारे में तो गुजरात इसका राइट आंसर रहेगा। गुजरात टोटल कॉटन प्रोडक्शन का 30% केवल गुजरात में होता है, तो ये आप याद रख सकते हैं, ठीक है, काफ़ी बढ़िया क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, लिम्फोसाइटों का मुख्यालय, सॉरी मुख्य कार्य क्या है? तो लिम्फोसाइट का मुख्य कार्य दोस्तों क्या है? एंटीबॉडी का उत्पन्न, उत्पादन, यानी कि प्रोडक्शन ऑफ एंटीबॉडीज़। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। निम्नलिखित में से किसने हैदराबाद राज्य की स्थापना की थी? तो हैदराबाद राज्य की स्थापना दोस्तों की थी निजाम उल मुल्क ने, ठीक है, तो निजाम उल मुल्क इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में अहोम विद्रोह कहाँ से शुरू हुआ था? तो भारत में अहोम विद्रोह कहाँ से शुरू हुआ था दोस्तों? क्या बात है, बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं आप लोग। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा असम से, यानी कि D is the right answer. Next question है, किस प्राचीन भारतीय चिकित्सक को सर्जरी के जनक के रूप में जाना जाता है?
तो दोस्तों सुश्रुता इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ठीक है, इन्होंने पाँचवीं शताब्दी में के दौरान अब अभ्यास किया था। ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कच्छ प्रायद्वीप पठार किस भारतीय राज्य में स्थित है? तो कच्छ प्रायद्वीप पठार दोस्तों किस भारतीय राज्य में स्थित है? ये आपका स्थित है गुजरात में, ये तो आप सभी को पता ही होगा। दोस्तों I F S C की फुल फॉर्म बतानी है, इसकी फुल फॉर्म क्या है? देखिए इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड इसकी फुल फॉर्म है और इसमें 11 डिजिट नंबर होता है दोस्तों, एक यूनिक, ये आपको याद रखना है, जिसमें आपके पहले चार कैरेक्टर जो होते हैं वो इंडिकेट करते हैं नेम ऑफ द बैंक, और बाकी आपका जैसे मतलब I F S C code आप में मतलब पूरे I F S C code में 11 डिजिट होते हैं, जिसमें पहले चार कैरेक्टर आपसे कई बार पूछा जा चुका है किसको रिप्रेजेंट करते हैं, तो बैंक को रिप्रेजेंट करते हैं। दोस्तों नेक्स्ट है, रेगिस्तानों के जल तनाव की स्थिति में उगने वाले पौधे को क्या कहते हैं दोस्तों? ज़ेरोफाइट्स, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भारत में आर्थिक विकास का एलपीजी मॉडल किसने पेश किया? तो ये पेश किया था आपका डॉक्टर मनमोहन सिंह ने, यानी कि यहाँ पर भी सही आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है, और ये जो किया था दोस्तों मॉडल, ये 1991 में किया था। ठीक है, चलिए तो थैंक यू सो मच पूरी वीडियो को देखने के लिए, और अगर आप ये एक घंटे की वीडियो देख रहे हैं तो अगली वीडियो में शिफ्ट हो जाइए। दोस्तों सबसे पहले तो आप मुझे ये बताइए कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर कर दीजिए। channel पर नए हो तो channel को Subscribe करके बेल आइकन ऑन रखिए ताकि वीडियो के notifications आपको मिलते रहें। और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, अपना ख्याल रखिए। और किसी को भी Unacademy पर सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करना है तो ये कोड आप यूज कर सकते हैं, study ten without any space. चलिए भाई मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, bye bye, take care everyone.